हलो दोस्तो, स्वागत है आप सभी का हमारी उटूब चैनल पे आज हम जो कमोडिटी ट्रेडर से उनके लिए एक इंडिकेटर लेकिया है जो नैचुरिल गैस, कुरूड आईल ये स्क्रिप्ट में सही से काम करेगा, आपको सही गाइडन्स देगा और किस प्रकार से इसमें कॉल जनरेशन होता है, कौन से कॉल में आपको ट्रेड करना है कौन सा टाइम फरेम आपको प्रेफर करना है, नैचुरिल गैस में ट्रेड करने के लिए ये मैं आपको बताऊंगा, अभी मैंने नैचुरिल गैस का future लगाके रखा है 15 minutes का time frame आपको prefer करना है intra day के base पे natural gas में जो आप trade लोंगे उसके लिए अगर आप trade लेते हो crude oil में तो crude oil के लिए इसी strategy का use करना है और time frame आपका रहेगा 5 minute का तो ये details आपको देखनी है इसके base पे ही ये strategy काम करेगी अब आप देख सकते हो जब कोई call बनता है तो आपको sell call red color के साथ mark हो के मिलेगा और जब buy call बनेगा तो आपको green color कहरो show हो के मिलेगा अभी इसमें difference क्या होता है जब कोई भी call लेना हो तो आपको क्या parameters देखने है तो सबसे पहले आपके पास होना चाहिए जो volume है वो आपके साथ होना चाहिए trend line का color आपके साथ होना चाहिए बस ये दो condition है जो आपको follow करनी है अभी इसमें इसके अलावा भी resistance और support mark होके मिलेगा इसका भी काफी importance होता है जैसे कि ये sell call आपको यहाँ पे support का ध्यान रखना है कि कहाँ पे support है 536.8 के आसपास का जो आपका target बनता है वो आपको लेके book करना है तो इस प्रकार से आप अगर काम करोंगे तो ये आपको सही से guide करेगा जैसे कि ये भी आप पहले का buy call देख सकते हो यहाँ से भी आपको resistance तक profit दे गया और उसके बाद इसने दुबारा support टच किया तो इस प्रकार से ये आपको support resistance के बीच में भी सही से trade कैसे analyze करना है ये strategy के base पे आप वो आसानी से निकाल सकते हो तो इस प्रकार से ये strategy काम करेगी I hope वीडियो आपको पसंद आई Please like करे, share करे और subscribe करे channel Thank you, bye